Hello everyone, very good morning to all of you. This is Aditi and uh, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Current Affairs By Ravi पर। तो फ्रेंड्स, आज 25 अप्रैल है, तो 25 अप्रैल 2024 से जुड़े हम इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है आज की वीडियो में इंक्लूडेड है, ठीक है। जितने भी क्वेश्चंस रहते हैं सभी जो हैं आपके एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के साथ रहते हैं, ताकि आप जो है इस वीडियो से ज़्यादा से ज़्यादा जो है नॉलेज गेन कर सकें। वीडियो में जो है मैंने फ्रेंड्स पिछले दिन का रिवीजन भी ऐड करा है। लास्ट में मैं आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट भी लूंगी और लास्ट में जो है मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल के बारे में बताऊंगी, जहां से कि आप इस वीडियो का फ्री में पीडीएफ ले सकते हैं। इसके अलावा हम वेबसाइट के बारे में भी जानेंगे हमारी, जहां से कि आपको पेड eBooks मिल सकती हैं हमारे सभी सब्जेक्ट्स की टॉपिक वाइज, ठीक है। तो देखिए आज के इंपॉर्टेंट सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं पिछले दिन के क्विक रिवीजन के साथ। तो देखिए पिछले दिन का जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन था वो था लोक उद्यम विभाग ने किस कंपनी को जो है नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया। तो नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड जो है फ्रेंड्स इसे नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है और अब इंडिया में जो है टोटल 17 नवरत्न कंपनियां हैं। नेक्स्ट आपका त्रिशूर पूरम महोत्सव 2024 जो है ये किस राज्य में आयोजित किया गया है? Right answer is Kerala. FIDE candidates tournament 2024 जीतने वाले जो सबसे कम उम्र के पुरुष भारतीय खिलाड़ी बने फ्रेंड्स उनका नाम है डी गुकेश। अप्रैल 2024 में किस मानवतावादी पुरस्कार 2021 से जो है सम्मानित किया गया है रतन टाटा जी को। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है पहला व्यक्तिगत महासागर दशक सम्मेलन 2024 जो है ये कहाँ आयोजित किया गया? राइट आंसर is Spain के बार्सिलोना में। नेक्स्ट क्वेश्चन 2024 एटीपी बार्सिलोना एकल का खिताब है फ्रेंड्स वो किसने जीता? तो वो आपका जीता है कैस्पर रूड ने। वित्त वर्ष 2023-24 में 9.56 बिलियन डॉलर के रिकॉर्ड के साथ भारत का जो है कौन सा राज्य इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यात में शीर्ष स्थान पर रहा? तो राइट आंसर आपका है तमिलनाडु। किस देश में बाघ की एक नई प्रजाति क्लाउडेड टाइगर कैट जो है फ्रेंड्स ये खोजी गई? तो ये आपकी खोजी गई ब्राजील में। किसने 2024 world press photo of the year का पुरस्कार जीता? Right answer is Mohammad Salem ने। कहाँ की शोम्पेन जनजाति ने जो है पहली बार मतदान में भाग लिया? Right answer is Great Nicobar की। भारत में ओपन एआई की पहली महिला कर्मचारी जो है फ्रेंड्स वो किसे नियुक्त किया गया? तो भारत में ओपन एआई की पहली महिला कर्मचारी नियुक्त हुई है प्रज्ञा मिश्रा। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय इंद्रधनुष पर्यटन सम्मेलन 2024 का जो शुभारंभ है फ्रेंड्स ये आपका करा गया नेपाल में। किस देश में पहली बार हिंदी रेडियो का प्रसारण शुरू हुआ? राइट आंसर is Kuwait में। नेक्स्ट आपका राजस्थान रॉयल्स ने अपनी पहली क्रिकेट एकेडमी का उद्घाटन जो है वो कहां पर करा? राइट आंसर is Rajasthan के जयपुर में। किस कंपनी ने छवियों को वीडियो में बदलने के लिए जो है V A S A one A I model जो है ये लॉन्च करा? तो ये लॉन्च करा गया है फ्रेंड्स माइक्रोसॉफ्ट द्वारा।
नेक्स्ट देखिए, चौंतीसवां सिंह खिलंग महोत्सव जो है ये 2024 में कहाँ आयोजित किया गया था? राइट आंसर इज मेघालय के वाहियाजेर में। पूर्वी लहर अभ्यास 2024 का जो आयोजन है फ्रेंड्स, ये आपका करा गया था इंडियन नेवी के द्वारा। और सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार 2023 में सबसे अधिक सैन्य खर्च करने वाला जो देश है फ्रेंड्स, वो आपका बन गया अमेरिका। शीर्ष तीन देशों की बात करें तो उसमें अमेरिका, चीन और रूस शामिल है। जनरल मनोज पांडे ने किस देश की यात्रा के दौरान भारत के दूसरे प्रधानमंत्री स्वर्गीय लाल बहादुर शास्त्री जी की उनके स्मारक पर जो है पुष्पांजलि अर्पित करके उन्हें श्रद्धांजलि दी? राइट आंसर इज उज्बेकिस्तान में। लास्ट क्वेश्चन था कल का हमारा, भारत में राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय में एरोस्पेस रक्षा और सुरक्षा में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए जो है किस देश के स्टार बस्ट एरोस्पेस ने जो है फ्रेंड्स उसके साथ हमने एमओयू पर हस्ताक्षर किए? राइट आंसर इज फ्रांस के साथ। तो ये था आपका पिछले डे का रिवीजन। तो हम आज का जो है 25 अप्रैल के करंट अफेयर का एमसीक्यू का सेशन जो है स्टार्ट कर लेते हैं हमारे वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन आज का आपका, Laureus world sports man of the year 2024 का जो पुरस्कार है फ्रेंड्स, इससे किसे सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर ए है एकदम, नोवाक जोकोविच जो है फ्रेंड्स, इन्हें Laureus world sportsman of the year 2024 पुरस्कार से जो है वो सम्मानित करा गया है। नोवाक जोकोविच जो है फ्रेंड्स, ये सर्बिया के एक प्रमुख टेनिस खिलाड़ी हैं। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। आइए लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड 2024 की एक बार लिस्ट देखते हैं, ये जानते हैं उससे जुड़े कुछ एडिशनल पॉइंट्स कि उसका कौन सा एडिशन था 2024 में, आयोजन कहाँ पे था, सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी कौन रहा, महिला खिलाड़ी का अवार्ड किसे मिला, ये सब मैंने आपके लिए इंक्लूड करा है। तो बात करें इसके संस्करण की, तो फ्रेंड्स 25वां संस्करण इसका जो है वो था 2024 में। आयोजन करा गया था इसका स्पेन के मैड्रिड में और वर्ष का जो सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरस्कार है वो मिला नोवाक जोकोविच को पांचवी बार। वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का अवार्ड मिला एताना बोनमाती को। वर्ष का कमबैक पुरस्कार मिला सिमोन बाइल्स को। Breakthrough of the year award मिला जूड बेलिंगहैम को और वर्ष की सर्वश्रेष्ठ टीम का अवार्ड मिला फ्रेंड्स स्पेन महिला फुटबॉल टीम को। Action sport person of the year award जो है ये आपका जीता अरीसा ट्रू ने और Laureus sports for good award जीता गया आपका फंडासियोन राफा नडाल द्वारा। विकलांगता पुरस्कार के साथ वर्ष का जो सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया फ्रेंड्स वो चुना गया डीडे डी ग्रूट को। क्वेश्चन में हमारे बात आई है लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट अवार्ड की, तो इसके बारे में आपको बता दूं लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड जो है फ्रेंड्स की एक वार्षिक कार्यक्रम है। ये जो है ये महान और प्रेरणादायक खेल उपलब्धियों के लिए खिलाड़ियों को दिया जाता है। पहला लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड जो है ये 25 मई 2000 को हुआ था। अमेरिका गोल्फर टाइगर वुड्स जो है फ्रेंड्स इस पुरस्कार के जो है पहले विजेता थे लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड के। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, तो देखिए अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की जो है पहली महिला कुलपति बन गई है फ्रेंड्स। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि उनका क्या नाम है जिन्हें अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति के रूप में नियुक्त करा गया है।
तो राइट आंसर इसका आपका रहेगा ऑप्शन नंबर सी, नईमा खातून को जो है फ्रेंड्स अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति के रूप में जो है वो नियुक्त करा गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो फ्रेंड्स केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने प्रोफेसर नईमा खातून को जो है अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया है। वे अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की जो है पहली महिला कुलपति हैं और अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 1920 में और ये जो है ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। क्वेश्चन में देखिए बात आ रही है अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की। इससे जुड़े मैं आपको कुछ फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देती हूँ आपकी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के लिए। तो देखिए अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय जो है फ्रेंड्स इसकी जो स्थापना है ये आपकी करी गई थी सैयद अहमद खान द्वारा, ठीक है। सैयद अहमद खान ने जो है इसकी स्थापना करी थी। अगर वहीं बात करें फ्रेंड्स अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के गठन की, तो इसका जो गठन है फ्रेंड्स ये आपका करा गया था 1875 में, ठीक है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है फ्रेंड्स इसका पुराना नाम जो था वो था मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज। और एक क्वेश्चन आपसे एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि किस वर्ष में जो है अलीगढ़ मुस्लिम अधिनियम के तहत इसका नाम बदलकर जो है वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कर दिया गया था। 1920 में जो है फ्रेंड्स अलीगढ़ मुस्लिम अधिनियम के तहत इसका नाम बदलकर जो है वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं आज के। तो देखिए विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस 2024 जो है ये कब मनाया गया? तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर बी है, 23 अप्रैल को जो है हमने सेलिब्रेट करा विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस। आइए इस दिवस से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। तो प्रतिवर्ष जो है 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस मनाया जाता है। बात करें 2024 के फ्रेंड्स इसकी थीम की, थीम आपको ध्यान में रखनी है, तो रीड योर वे जो है इस बार की थीम थी। इस दिवस को मनाने का जो मुख्य उद्देश्य है फ्रेंड्स वो है लोगों को पुस्तकों से संबंधित विषयों के प्रति जागरूक करना। विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस जो है ये पहली बार आपका सेलिब्रेट करा गया था 23 अप्रैल 1995 को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, 2024 आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप क्वालिफायर किस स्थान पर जो है वो आयोजित किया जा रहा है? Right answer is option number A, संयुक्त अरब अमीरात में जो है फ्रेंड्स 2024 आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप क्वालिफायर जो है ये आयोजित होगा। 2024 आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप क्वालिफायर जो है फ्रेंड्स इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानते हैं। तो देखिए ये जो है ये 2024 आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप टूर्नामेंट के लिए क्वालिफिकेशन टूर्नामेंट है, जिसका कि 2024 में छठवां संस्करण आयोजित किया जाएगा। प्रशासक है इसके अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि आईसीसी, क्रिकेट प्रारूप है इसका टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय। मेजबान देश है आपका संयुक्त अरब अमीरात और प्रतिभागी है इसमें 10 और इसमें कुल मैच खेले जाएंगे आपके 23।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो के प्रमुख एस सोमनाथ ने जो है कहाँ पर अंतरिक्ष सुरक्षा के लिए फ्रेंड्स दिगंतारा मुख्यालय जो है ये खोला है? तो ऑप्शन नंबर डी जो है आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। कर्नाटक के बेंगलुरु में जो है फ्रेंड्स इसरो के प्रमुख एस सोमनाथ ने जो है अंतरिक्ष सुरक्षा के लिए दिगंतारा मुख्यालय खोला है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के थ्रू क्वेश्चन को डीपली समझते हैं। तो देखिए, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो, इसके जो अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स करंट एस सोमनाथ, इन्होंने जो है अंतरिक्ष क्षेत्र के स्टार्टअप दिव, दिवंग तारा के वैश्विक मुख्यालय का जो है वो उद्घाटन करा। पच्चीस हजार वर्ग फुट में फैले मुख्यालय में एक उपग्रह असेंबली, एकीकरण और परीक्षण सुविधा और व्यापक अंतरिक्ष डोमेन जागरूकता प्रदान करने के लिए एक कमांड और नियंत्रण केंद्र जो है वो शामिल है। क्वेश्चन में हमारे बात आई है इसरो की, जिसे कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन कहा जाता है हिंदी में। ये जो है फ्रेंड्स ये भारत की अंतरिक्ष एजेंसी है जिसकी स्थापना जो है वो करी गई थी 1969 में। मुख्यालय इसके जो है कर्नाटक के बेंगलुरु में है। करंट अध्यक्ष हैं आपके एस सोमनाथ। फ्रेंड्स जितनी भी मैं आपको अन्य एडिशनल इन्फॉर्मेशन देती हूँ एक क्वेश्चन में, वो आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी, क्योंकि कहीं ना कहीं जो है वो आपको लाइफ में ज़रूर काम आएंगी, ठीक है। तो आपको विदाउट स्किप करे हुए जो है कंप्लीट वीडियो देखनी है, तभी आपको जो है एकदम इसका वीडियो का फ़ायदा होगा अपने एग्जाम्स में भी और आगे के टाइम पे भी जो है आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट ही मिलेगा वीडियो से, क्योंकि जितनी ज़्यादा चीज़ें आप पढ़ते हैं, पढ़ाई जो है आपको आगे ही लेके जाती है, कभी पीछे नहीं लेकर आएगी, ठीक है। तो आपको वीडियो बिना स्किप किए हुए देखनी है एंड तक, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो फिर आपको वीडियो को लाइक और शेयर करना है और कमेंट सेक्शन में जो है अपना फीडबैक भी देना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद ने जो है भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी जो है फ्रेंड्स इसका अनावरण कर दिया है। ये किस स्थान पर करा है? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए है आपका, नई दिल्ली में जो है फ्रेंड्स भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी का अनावरण कर दिया गया है। किसके द्वारा? वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद के द्वारा। पृथ्वी दिवस के उपलक्ष्य में जो है फ्रेंड्स वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद ने जो है नई दिल्ली स्थित अपने मुख्यालय में भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी जो है इसका अनावरण करा है। इसका जो उद्देश्य है फ्रेंड्स, इसका उद्घाटन का मुख्य उद्देश्य वो है जलवायु परिवर्तन और इसके प्रतिकूल प्रभावों के बारे में जागरूकता को बढ़ाना। क्वेश्चन में बात आई है सी एस I R की, यानी कि वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद की। तो आइए इससे जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। तो फ्रेंड्स इसकी स्थापना जो है ये 1942 में हुई थी। मुख्यालय की बात करें तो वो आपके नई दिल्ली में लोकेटेड है। करंट में जो महानिदेशक है सी एस I R के, उनका नाम है एन कलाइसेल्वी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, सूखे और भीषण गर्मी के कारण किस राज्य में लक्ष्मण तीर्थ नदी जो है फ्रेंड्स वो सूख गई? तो option number B right answer रहेगा फ्रेंड्स, सूखे और भीषण गर्मी के कारण जो है कर्नाटक राज्य की लक्ष्मण तीर्थ नदी जो है ये सूख गई है।
इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो कर्नाटक के कोडागू ज़िले में स्थित है लक्ष्मण तीर्थ नदी और ये जो है गंभीर सूखे की स्थिति और भीषण गर्मी गर्मी के कारण जो है वो सूख गई है। ये कर्नाटक में कावेरी नदी की जो है फ्रेंड्स एक सहायक नदी है और ये कर्नाटक की ब्रह्मागिरी पहाड़ियों से जो है वो निकलती है। क्वेश्चन में बात है कर्नाटक की। कर्नाटक से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता देती हूँ। तो कर्नाटक राज्य की स्थापना हुई थी एक नवंबर 1856 को। बात करें राजधानी की तो बेंगलुरु इसकी राजधानी है। करंट में जो सीएम है यहाँ के, उनका नाम है सिद्धारमैया। राज्यपाल है यहाँ के थावरचंद गहलोत। नेक्स्ट क्वेश्चन आज के इंपॉर्टेंट सेशन का, किसे भारतीय कपास निगम लिमिटेड का सीवीओ नियुक्त किया गया? तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? Option number C, Nidhi S Jain जो है फ्रेंड्स, इन्हें भारतीय कपास निगम लिमिटेड का जो है फ्रेंड्स मुख्य सतर्कता अधिकारी यानी कि सीवीओ जो है वो नियुक्त किया गया है। आइए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानते हैं क्वेश्चन से रिलेटेड। तो देखिए, केंद्र सरकार ने जो है निधि एस जैन को भारतीय कपास निगम लिमिटेड का सीवीओ नियुक्त कर दिया है। निधि जैन जो है ये 2009 बैच की भारतीय लेखा परीक्षा और लेखा सेवा अधिकारी हैं। भारतीय कपास निगम लिमिटेड की बात आई है हमारे क्वेश्चन में। आइए इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो इसकी स्थापना जो है वो 1970 में करी गई थी। बात करें इसकी मुख्यालय की, वो आपके मुंबई में है। और फ्रेंड्स एक और यहाँ से आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दूँ, विश्व में जो चीन के बाद भारत जो दूसरा सबसे बड़ा कपास का उत्पादक देश है वो है हमारा भारत। ये आपने याद रखना है। नंबर वन पे है चीन, नंबर टू पे है हमारा प्यारा भारत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की गीता सबरवाल को जो है किस देश में संयुक्त राष्ट्र की स्थानीय समन्वयक नियुक्त करा गया? Right answer option number C है हमारा, इंडोनेशिया में जो है फ्रेंड्स भारत की गीता सबरवाल को जो है संयुक्त राष्ट्र की स्थानीय समन्वयक के रूप में नियुक्त करा गया है। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने जो है भारत की गीता सबरवाल को इंडोनेशिया में संयुक्त राष्ट्र के स्थानीय समन्वयक के रूप में जो है नियुक्त करा है। क्वेश्चन में बात आई है यूएन की, यानी कि यूनाइटेड नेशंस की, जिसे कि संयुक्त राष्ट्र कहा जाता है हिंदी में। तो यूएन से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो देखिए, यूएन की स्थापना फ्रेंड्स 24 अक्टूबर 1945 को करी गई थी और इसके हेडक्वार्टर्स जो हैं वो है अमेरिका के न्यूयॉर्क में। करंट में जो महासचिव हैं यूएन के, उनका नाम है एंटोनियो गुटेरेस। ठीक है, ये सभी एडिशनल पॉइंट्स जो हैं आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेंगे आपके सभी अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। देखिए, क्वेश्चन की हमारी टाइप थी नियुक्तियों से जुड़ी हुई, तो मैं अब आपको कुछ रिसेंट में ही हुई अपॉइंटमेंट्स बता देती हूँ जो कि आपको रिवाइज भी हो जाएँगी। तो देखिए, संतोष विश्वनाथन जो है इन्हें हाल ही में अभी इंटेल के नए प्रमुख के रूप में नियुक्त करा गया। महेंद्र सिंह धोनी जो है ये सिट्रोएन इंडिया के जो है नए ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। वहीं फ्रेंड्स विप्रो के जो है नए सीईओ अपॉइंट हो गए हैं जिनका नाम है श्रीनिवास पालिया।
मिनेश शाह जो है फ्रेंड्स, इन्हें National Cooperative Dairy Federation of India Limited के जो है नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करा गया है। और वहीं शिफाली शरण को जो है प्रेस सूचना ब्यूरो यानी कि पीआईबी की नई प्रधान महानिदेशक के रूप में नियुक्त करा गया है। तो देखिए ये टॉप फाइव नियुक्तियाँ जो है अभी रिसेंट में ही हुई हैं और पांचों ही जो हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। तो देखिए अप्रैल 2024 में आईपीएल में जो है 200 विकेट लेने वाले आपके पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए? तो जो आईपीएल देखते होंगे उन्हें जो है इनका आंसर जो है पहले से ही पता होगा। अगर आपको पहले से पता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी है, युजवेंद्र चाहल जो है फ्रेंड्स, ये अप्रैल 2024 में आईपीएल में 200 विकेट लेने वाले जो है पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं। युजवेंद्र चहल जो है फ्रेंड्स, ये आईपीएल लीग में 200 विकेट लेने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं। युजवेंद्र चहल जो है ये राजस्थान रॉयल्स के लेग स्पिनर हैं और इन्होंने जो है जयपुर में मुंबई इंडियंस के खिलाफ मैच में मोहम्मद नबी को आउट कर ये ऐतिहासिक उपलब्धि जो है ये हासिल करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड है। तो देखिए एक नई बुक जो है वो लॉन्च हुई है। बुक का नाम है हेवनली आइलैंड ऑफ गोवा। इसके जो लेखक हैं उनका नाम पूछा गया है कि उनका नाम क्या है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्वेश्चन, क्यों ये आपको अभी पता चल जाएगा। तो देखिए option number A right answer है, पी एस श्रीधरन पिल्लई जो है फ्रेंड्स उनके द्वारा ये बुक लिखी गई है जिसका नाम है हेवनली आइलैंड ऑफ गोवा। तो ये आपके लिए बुक कैसे इंपॉर्टेंट हो जाती है? तो फ्रेंड्स जो ये है पी एस श्रीधरन पिल्लई, ये आपके जो है करंट में गोवा के गवर्नर है, राज्यपाल है और इनके द्वारा ही ये बुक लिखी गई है, तो इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जो heavenly island of Goa book है ये गोवा के राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लई द्वारा लिखी गई है और इस किताब का जो उद्देश्य है फ्रेंड्स वो गोवा के पर्यटक को बढ़ावा देना है। गोवा की बात है ये क्वेश्चन में गोवा से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। 30 मई 1987 को जो है गोवा की स्थापना हुई थी। राजधानी इसकी पणजी है। करंट में जो गवर्नर है उनका नाम है पी एस श्रीधरन पिल्लई और मुख्यमंत्री है गोवा के प्रमोद सावंत। क्वेश्चन की हमारी टाइप थी पुस्तकें और लेखक से जुड़ी हुई। तो आइए top five books and author से जुड़े क्वेश्चंस देखते हैं जो कि आपके पिछले डेज में ही आए हैं। तो देखिए the idea of democracy book के राइटर हैं Sam Pitroda. From car shed to the corner room and beyond ये बुक लिखी गई है एस रमन द्वारा। नाइफ ए मेमोयर बुक लिखी गई सलमान रुश्दी द्वारा। डैबलिंग इन डिप्लोमेसी बुक लिखी गई एस टी मुनि द्वारा। वहीं the law of the law of spirituality and reconnecting the bond book लिखी गई आपकी रमन मित्तल और डॉक्टर सीमा सिंह के द्वारा। नेक्स्ट देखिए, टाइगर लैंडस्केप सम्मेलन 2024 के लिए सतत वित्त का नेतृत्व जो है फ्रेंड्स ये किस देश द्वारा किया गया है? तो राइट आंसर आपका इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर डी, भूटान द्वारा।
भूटान जो है ये टाइगर लैंडस्केप सम्मेलन के लिए सतत वित्त का नेतृत्व कर रहा है फ्रेंड्स। एक दशमलव एक अरब डॉलर जुटाने के लक्ष्य के साथ जो है सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य जैव विविधता के लिए महत्वपूर्ण भाग आवासों की जो है उसे संरक्षित करना है। क्वेश्चन में बात आई है भूटान की। भूटान से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानते हैं। तो देखिए भूटान जो है ये आपका एशिया में स्थित देश है जिसकी राजधानी है थिम्पू। बात करें करंट मुद्रा की तो भूटान की मुद्रा है नगुल ट्रम और वहाँ के करंट प्रधानमंत्री हैं शेरिंग टोबगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन, 2024 एसीसी पैराकेनो एशियन चैंपियनशिप में प्राची यादव ने जो है फ्रेंड्स कौन सा पदक जीता? तो option number B right answer रहेगा, स्वर्ण पदक जीता गया 2024 एसीसी पैराकेनो एशियन चैंपियनशिप में प्राची यादव के द्वारा। मध्य प्रदेश की शीर्ष पैरा कैनोर प्राची यादव ने जो है फ्रेंड्स जापान के टोक्यो में आयोजित एसीसी पैराकैनो एशियन चैंपियनशिप 2024 में जो है दो स्वर्ण पदक जीते हैं। इन्होंने महिला के एल टू और महिला वी एल टू वर्ग में जो है पदक जीते। प्राची जो है फ्रेंड्स इन्होंने साल 2023 के लिए इन्हें अर्जुन अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट भी आपने ध्यान रखना है, ठीक है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपका वर्ष 2024 में सौरव घोषाल ने जो है संन्यास की घोषणा करी है। ये जो है ये किस खेल से संबंधित है? तो राइट आंसर इसका आपका रहेगा option number C friends, squash से संबंधित है और इन्होंने जो है अभी वर्ष 2024 में संन्यास की घोषणा कर दी है। नाम है इनका सौरव घोषाल। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो भारत के सबसे सफल पुरुष स्क्वैश खिलाड़ी सौरव घोषाल ने जो है पेशेवर स्क्वैश से संन्यास की घोषणा की है। सौरव घोषाल ने जो है फ्रेंड्स 2003 में स्क्वैश में अपने पेशेवर करियर की शुरुआत करी थी। सौरव घोषाल जो है ये जूनियर 2004 में वर्ल्ड नंबर वन स्थान पाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी थे। 2007 में सौरव घोषाल देश के दूसरे सर्वोच्च खेल पुरस्कार जो है अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले स्क्वैश खिलाड़ी भी बने थे। ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए भारत का कौन सा ब्रांड स्कॉटलैंड और आयरलैंड की क्रिकेट टीमों को जो है वो प्रायोजित करेगा? राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी है आपका नंदिनी ब्रांड जो है भारत का फ्रेंड्स ये टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए स्कॉटलैंड और आयरलैंड की क्रिकेट टीमों को जो है वो प्रायोजित करेगा। कर्नाटक मिल्क फेडरेशन के डेयरी ब्रांड नंदिनी ने जो है आगामी 2024 टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए स्कॉटलैंड और आयरलैंड की क्रिकेट टीमों को जो है प्रायोजित करने की घोषणा करी है। फ्रेंड्स कर्नाटक मिल्क फेडरेशन की बात आई है क्वेश्चन में, इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता दूँ तो इसकी स्थापना 1974 में हुई थी, मुख्यालय इसके बेंगलुरु में है। करंट में जो इसके प्रबंध निदेशक है उनका नाम है एम के जगदीश।
नेक्स्ट देखिए, गेपांगनाथ हिमनद झील जो है ये अभी समाचारों में देखी गई है, ये जो है ये किस राज्य में स्थित है? तो option number A right answer रहेगा, हिमाचल प्रदेश में स्थित है फ्रेंड्स ये झील जिसका नाम है गेपांग गात हिमनद झील। आइए जानते हैं कि ये झील जो है ये समाचारों में क्यों देखी गई। तो देखिए, गेपांगनाथ हिमनद झील जो है ये हिमाचल प्रदेश के सिंधु बेसिन में स्थित है। ये झील जो है ये 4068 मीटर की ऊंचाई पर है। इसरो ने जो है फ्रेंड्स सैटेलाइट इमेज में गेपांग घाट ग्लेशियर झील में जो है 1989 से 2022 के बीच जो है 36.49 हेक्टेयर से 101.30 हेक्टेयर का 178 प्रतिशत का जो है वो विस्तार दिखाया है। हर साल झील के आकार में जो है फ्रेंड्स लगभग 1.96 हेक्टेयर की जो है वृद्धि हो रही है, जो कि खतरे का संकेत है। इसलिए ये न्यूज़ जो है ये झील काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। और कहाँ पे स्थित है ये आपकी हिमाचल प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट हमारा, किस मंत्रालय ने आधारशिला शीर्षक से early childhood care and education के लिए राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2024 जो है ये जारी करी? तो राइट आंसर इसका आपका रहेगा ऑप्शन नंबर ए, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा। तो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने जो है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 और राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा की तर्ज पर जो है फ्रेंड्स 2024 के लिए आधारशिला नामक राष्ट्रीय पाठ्यचर्या जारी करी। आधारशिला जो है ये एक विस्तृत 48 सप्ताह का पाठ्यक्रम है जो कि आंगनबाड़ियों में तीन से छह वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों के लिए है। इसका मुख्य उद्देश्य जो है फ्रेंड्स वो बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक अंतर को जो है वो कम करना है। करंट में अगर बात करें हमारी महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की मंत्री की वर्तमान, तो उनका नाम है स्मृति ईरानी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, 2024 में भारत ने सिविल सेवा में मानव संसाधन विकास के क्षेत्र में जो है सहयोग पर किस देश के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए? तो right answer option number A रहेगा आपका, कंबोडिया के साथ जो है फ्रेंड्स भारत ने 2024 में जो है सिविल सेवा में मानव संसाधन विकास के क्षेत्र में सहयोग पर जो है एमओयू पर हस्ताक्षर करे हैं। भारत कंबोडिया ने जो है सिविल सेवा मानव संसाधन विकास को बढ़ावा देने के लिए जो है फ्रेंड्स समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। क्वेश्चन में बात आई है कंबोडिया की। कंबोडिया से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लेते हैं। तो ये आपका एशिया में स्थित देश है जिसकी राजधानी है नोम पेन्ह। बात करें प्रधानमंत्री की कंबोडिया की तो उनका नाम है हुन मैनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 2024 कब मनाया गया? तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर सी है, 24 अप्रैल को सेलिब्रेट हुआ है friends national Panchayati Raj day 2024। अगर आपको इस टॉपिक के ऊपर कंप्लीट वीडियो चाहिए तो Ravi study I Q G K channel जो है आप विजिट कर सकते हैं, वहां आपको जो है रवि सर के द्वारा ये कंप्लीट टॉपिक के ऊपर वीडियो प्रोवाइड करवाई गई है। आज ही पिछले कल आई थी, तो आपको अगर कंप्लीट पढ़नी है इस टॉपिक के ऊपर वीडियो तो आप वो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक प्रोवाइड करवा दूंगी, आप वहां से भी इजीली उस वीडियो को देख सकते हैं।
तो देखिए पंचायती राज दिवस जो है ये आपका मनाया गया राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को, और हर वर्ष ये जो है 24 अप्रैल को ही मनाया जाता है। इसी दिन जो है 1992 का सेवेंटी थर्ड संशोधन अधिनियम लागू किया गया था और उसी सम्मान में ये दिन जो है ये भारत में हर साल मनाया जाता है 24 अप्रैल को। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जो है फ्रेंड्स, इन्होंने 24 अप्रैल 2010 को पहला राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस जो है वो घोषित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन है आज का, तो देखिए समाचारों में देखी गई गोल्डन ट्रैवली जो है ये किस प्रजाति से संबंधित है? तो option number A right answer रहेगा, मछली प्रजाति से संबंधित है गोल्डन ट्रैवली, और ये रिसेंट में ही न्यूज में देखी गई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं क्वेश्चन से जुड़े हुए, तो केंद्रीय समुद्री मत्स्य अनुसंधान संस्थान ने समुद्री मछली गोल्डन ट्रेवली का जो है कैपिटल प्रजनन हासिल किया है। इस सफलता में स्थायी समुद्र खाद्य उत्पादन में वृद्धि होगी और भारत की समुद्री कृषि गतिविधियों को जो है फ्रेंड्स वो बढ़ावा मिलेगा। गोल्डन ट्रेवली जो है ये एक चट्टान से जुड़ी प्रजाति स्केट्स और ग्रुपर्स जैसी बड़ी मछलियों के साथ रहती है। इसका उपयोग जो है फ्रेंड्स वो उपभोग और सजावटी उद्देश्यों के लिए किया जाता है। तो इसी के साथ आज का हमारा Current Affairs का सेशन कंप्लीट होता है। 25 अप्रैल के Current Affairs देखे, मोस्ट इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चन इसमें इंक्लूडेड थे। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अब आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी जिसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे कंप्लीट वीडियो देखने के बाद। फर्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, Laureus world sportsman of the year 2024 का पुरस्कार जो है वो किसने जीता? फोर ऑप्शन आपके पास है, राइट आंसर कमेंट सेक्शन में आपने बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए टेस्ट का है, अप्रैल 2024 में आईपीएल में 200 विकेट लेने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने? फोर ऑप्शन आपके पास, राइट आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब in the end of the video आपके लिए मैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेकर आई हूँ। अगर आपको जो है ये बुक्स चाहिए इंडियन Polity की जैन टू मार्च 2024 की, यानी कि लास्ट थ्री मंथ की ई बुक Current Affairs की, अगर आपको मार्च की एक सिंगल ई बुक बाई करनी है मंथली तो वो भी आपको मिल जाएगी हमारी वेबसाइट www.ravibooks.pdf.com पर। तो इस वेबसाइट को आप विजिट कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स हैं, आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, वहाँ से आप इन्हें इजीली बाई कर सकते हैं। इसी के साथ आपको बता दूं, अगर आपको हमारी Daily Current Affairs की वीडियो का जो है पीडीएफ चाहिए फ्री में, तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। Current Affairs By Ravi नाम से है। यहाँ पे आपको जो है फ्रेंड्स विदाउट एनी फीस जो है फ्री में पीडीएफ्स दी जाती हैं Daily Current Affairs की। अगर आपको टेस्ट लगाना है फ्री का इसी Daily Current Affair की वीडियो का, तो आप हमारे ऐप पर जा सकते हैं। Ravi Study IQ GK नाम से है, Ravi Study IQ GK का लोगो लगा हुआ है और यहाँ फ्री टेस्ट वाले ऑप्शन पे जाके आप क्विज लगा सकते हैं। ई बुक्स के बारे में आपको ऊपर ही बता चुकी हूँ, ठीक है। तो आप जो है ई बुक्स भी हमारी बाय कर सकते हैं और ऐप को जो है आपको आज ही डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इम्पॉर्टेंट लेक्चर के साथ। Thank you so much for watching this video and wish you all the very best for your upcoming exams. तो वीडियो को अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं कल आपसे नए टॉपिक के साथ।